सिधार शुकला की मौत, सैमिली, फैंस और फैंस के लिए बहुत बड़ा सत्मा है बिग बॉस 13 के विनर रहे सिधार शुकला के परिवार पर दुखों का पहार तूट पड़ा उनकी मा रीता शुकला का पूरा हाल है जवान बेटों को खोने के गम में रीता शुकला पूरी तरह से तूट चुकी है बेटे सिधार शुकला के अंतिम संस्कार में मा रीता का बुरा हाल था क्योंकि सिधार उनके फिनों बच्चों में सबसे छोटे थे और मा के सबसे लाड़ ले थे इसकी एक जलक Big Boss के घर में देखने को मिली थी जब बेटे को इतने दिनों के बाद सामने देखने पर रीता शुकला बहुत एमोशनल हो गई थी सिधार शुकला अकसर अपने इंटरवियू में मा रीता शुकला के बारे में बात करते थे सिधार ने बताया था कि लोग मुझे एक बाहरी तोर पर रूड व्यक्ति के रूप में जानते हैं लेकिन मैं हमेशा अपनी मा के लिए बिखरता हूँ जब से मैं पैदा हुआ हूँ वे मेरे जीवन में सबसे महत्पून व्यक्ति रही मैं तीन बच्चों में सबसे जोटा था और अपनी बैहरों के साथ खेलने के लिए बहुत चोटा था इसलिए मैं हमेशा मा के पास रहता था जब मैं एक बच्चा था तो मैं रोता था और उनके बिना एक सेकंड नहीं रहता था इसलिए रोटिया बनाते समय भी वे मुझे एक हाथ से पकरती थी और दूसरे हाथ से अपना काम करती थी सिधार शुकला ने इसे इंटर्व्यू में खुलासा किया था कि बच्पन के बाद भी उनकी मां हमेशा उनकी सबसे अच्छे दोस रही अभी नेता ने कहा जैसे जैसे में बड़ा होता क्या ने मेरी सबसे अच्छे दोस बन गई हर बार जब मैं खेल कर घर वापस आता तो हम सब कुछ बाते उनको बताते थे जबकि अन्य बच्चे अपने माता पिता से बाते चिपाते थे नैं उनको अपने बारे में सब कुछ बताना चाहता था उन्होंने मेरी बहुत अच्छी परवरेश की और बहुत कुछ सिखाया नैं एक शरार्ती बच्चा था जो मुसीबत से दूर हो जाता था लेकिन जब माने मुझे हमेशा इमानदार रहने के लिए कहा तो मैंने अपनी गलतियों को सुधारा एंटेर्मेंट जगह से जुड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीचे